Hello friends, welcome to Karuna's kitchen. और आज हम फिर से एक टाइप ऑफ modak लेके आए हैं और ये जो modak है ये सिर्फ तीन चीज़ों से बनके तैयार हो जाएगा। और आप देख सकते हैं मेरी बेटी ने भी बनाया है और ये बहुत बढ़िया बना है। ये जितने दिखने में अच्छे लग रहे हैं उतने ये खाने में भी टेस्टी है। आप इसे पंद्रह दिन तक भी स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये modak बनाने के लिए मैंने क्या किया है, आधा कप घी लिया है और इसे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा मेल्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं घी को मैंने थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो कप बेसन। तो यहाँ पे मैंने टू फिफ्टी एम एल का जो कप है इसका इस्तेमाल किया है। दो कप भर के हमें यहाँ पे बेसन डालना है। तो बिल्कुल आपने सही समझा, आज हम बना रहे हैं बेसन के modak और ये बहुत ही डिलीशियस बनते हैं। तो यहाँ पे इस बेसन को हमें क्या करना है, धीमी आंच पे भूनना है। थोड़ा धीमी धीमी आंच पे भुनता भुनना है और इसे लगातार चलाते जाना है, क्योंकि अगर आप इससे ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये जलने लग जाएगा। तो आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट के बाद में ये थोड़ा सा लिक्विड हो चुका है। इसने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। आप देख सकते हैं इस तरह से ऊपर घी आना शुरू हो गया है, मतलब हमारा बेसन जो है वो अच्छी तरह से भुन गया है। तो आप देख सकते हैं बेसन अच्छी तरह से भुन गया है। मैं दिखाती हूँ कैसे समझेंगे आपके बेसन भून चुका है। तो यहाँ पे पलटे के ऊपर थोड़ा सा बेसन आप ले लीजिए और अगर ये इस तरह से नीचे गिर जाता है यानी हमारा बेसन जो है वो परफेक्ट हो चुका है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। पूरी तरह से ठंडा होने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इस तरह से दिखेगा। जो घी है वो अच्छी तरह से पूरा गाढ़ा हो जाएगा। इसमें हम डाल देंगे दो कप पीसी हुई चीनी। तो यहाँ पे जितना हमने बेसन लिया है उतनी ही चीनी हमें यहाँ पे इस्तेमाल करनी है, पर आपको पीसी हुई चीनी लेनी है। और इसमें हम डाल देंगे स्वाद के लिए इलायची पाउडर। आप इसे चाहे तो स्किप कर सकते हैं और अगर आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छी तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं मिक्स कर लिया। अगर आपको लग रहा है कि आपका जो मिक्सचर है वो ड्राई है तो आप इसमें थोड़ा सा घी गर्म करके डाल सकते हैं। अब मैंने modak का साँचा लिया जिसको मैंने घी से ग्रीस कर लिया था और उसमें मैंने जो मिक्सचर बनाया था वो मैं अच्छी तरह से भर लूँगी दबा दबा के। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो modak है वो रेडी हो चुका है। तो आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया ये modak जो है वो तैयार हो जाता। तो जो एक्सेस पार्ट है वो हमें यहाँ पे इस तरह से फिनिशिंग इसका कर लेना है। और ये जो modak है अब मैं प्लेट में निकाल लूँगी। तो अब मेरी बेटी है वो बहुत पीछे लग गई थी कि मुझे भी modak बनाना है, मुझे भी modak बनाना है। तो वो भी एक modak बना रही है और वो पहली बार ये modak बना रही है, पर बहुत अच्छे तरीके से वो modak के सांचे में जो मिक्सचर है वो भर रही है। और आप देख सकते हैं उसने कितना प्यारा modak बनाया है। इतना तो मेरा भी modak अच्छा नहीं आया। देखिए कितना प्यारा modak ये बनाया है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, सारे modak बना लेने हैं। और ये जो modak है आप पंद्रह दिन तक या ग्यारह दिन तक भी रख सकते हैं।
modak हमारे बन के तैयार है। अब हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो चांदी का वर्क यहाँ पे मैंने यूज़ किया है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, इससे ये दिखने में अच्छे दिखेंगे।
तो बढ़िया हमारे modak बन के रेडी हो चुके हैं। तो अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए देखते रहिए Karuna's Kitchen और गणपति bappa मोरया।